हेलो एवरीवन, क्या हाल है आप सभी के? I welcome all of you, all of you to my channel. क्या हाल है? Hi everyone, let's start with today session. आज का पूरा का पूरा सेशन डेडिकेटेड है सभी स्टूडेंट्स के लिए। 10 बजे हमने लाइव क्लास हमारी स्टार्ट कर दी है इंग्लिश लैंग्वेज की, और ये गाना डेडिकेटेड है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए जो लाइव क्लास अटेंड नहीं करते हो और बोर्ड्स में लगे रहते हो और कहते हो कि बोर्ड्स आ रहे हैं, बोर्ड सर पे, बोर्ड सर पे, CUET की तैयारी कैसे करें। मेरे दिल विच रह के मेरे दिल से गाना गाना है ना, तो दिल से गाया करो, ऐसे कच्चा पक्का गाना नहीं गाया करो, दिल से गाया करो गाना। मेरे दिल विच रह के मेरे दिल दा हाल न जाने। क्या हाल है तनीषा, अनिल, अभिषेक? ये ट्रेलर था, ये टीजर था, ट्रेलर बाकी है, फिर पूरी पिक्चर आएगी। टीजर कैसा लगा एक बार बता दो। हाय अनिल, क्या हाल है? अंकित, मेहेर, जस सबर, hello everyone, let's start with today session. English language section 1A top 25 MCQs आज हम करने जा रहे हैं। सुन पा रहे हो तो एक बार मेरे को थम्स अप जरूर करना। स्टार्ट करते हैं हमारे पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन, ये जंबल्ड क्वेश्चंस मैं आपके पास लेके आता हूं। जंबल्ड क्वेश्चंस का मतलब ये है कुछ एंटोनिम सिनोनिम, कुछ पैरा जंबल्स, कुछ Vocabulary के क्वेश्चंस, कुछ ग्रामर के क्वेश्चंस, कुछ correct the right sentence, synonym, antonyms, word meanings, fill in the substitution word, इन सबके आपके पास सवाल आ रहे होंगे। भाई कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? बहुत बढ़िया, चलो भाई कोई प्रॉब्लम तो नहीं है अभी तक, सब क्रिस्टल क्लियर है ना? स्टार्ट करें। Select the option that is closest. इनको कैसे बोलते हैं? इनको बोलते हैं क्लोजेस्ट मीनिंग क्वेश्चंस। जो क्लोजेस्ट मीनिंग तुम्हें इसमें बताना है किसका, of the underlined word. Underlined word का मतलब यहां पे क्या है? अंडरलाइन वर्ड का यहां पे मतलब क्या है? His solemnity, solemnity बोलते हैं इसको। एन जो होता है वो साइलेंट होता है, जो एन होता है वो साइलेंट होता है। His solemnity is celebrated. Right answer बता दो भैया इसका। सोलेमिटी का क्लोजेस्ट मीनिंग इन सब में क्या होगा? ग्रीड, डिजायर, ट्रस्ट या डिग्निटी। सोलेमिटी का रियलिटी में मीनिंग क्या होता है उसको पता लगाओ, और उसके बाद डिग्निटी, डिजायर, ग्रीड या ट्रस्ट में से कौन सा क्लोजेस्ट मीनिंग बैठेगा सोलेमिटी का। नो सर, जरूर sir, I give you 5 star. 5 star मिल गया भाई, आउट ऑफ 10 या आउट ऑफ 5। हाय दीपेश, हाय शुभांशु। अच्छा, स्टूडेंट्स को एक मिसकंसेप्शन है कि ये तो 10 की क्लास है तो 10:15 ही स्टार्ट करने वाले हैं। अबे 10 की क्लास है, 10:02 पे भी स्टार्ट हो जाती है, घबराओ मत, स्टार्ट करें। Keshav Prajapati C, Arnav is right, dignity is the right answer. The right answer is dignity. पहली बात तो सोलेमनिटी का मतलब ये होता है किसी चीज को डिग्निफाइड सीरियसनेस के साथ करना, किसी चीज को डिग्निफाइड सीरियसनेस, कि भाई मैं तो बहुत ही ज्यादा डेडिकेटेड सीरियस बंदा हूं और जो भी मैं करूंगा I will do it with solemnity. Solemnity का मतलब होता है इससे सोलेमिटी सेलिब्रेटेड, मतलब इसकी जो सीरियसनेस है, डेड सीरियस बंदा है यार ये अपने काम के लिए, कि भाई यूट्यूब पे आता है तो आता ही आता है, ऐसा नहीं कि एक दिन यूट्यूब पे आया ही नहीं या तीन दिन कोई एजुकेटर यूट्यूब पे आया नहीं तुम उसको पूछने लग जाते हो अरे कहां रह गया कहां रह गया। या सिमिलरली कोई बंदा तुम्हारा अगर रेगुलर कोई सिद्धू मूसेवाला का एक महीने बाद अगर सॉन्ग ना आए तो तुम परेशान हो जाते हो, कैरी मिनाटी एक महीने में एक वीडियो ना आए तो तुम परेशान हो जाते हो। वो क्या है? His solemnity is celebrated. Dignified seriousness के साथ जब कोई काम करता है उसको बोलते हैं सोलेमिटी। अच्छा, क्या ये ग्रीड है? नहीं यार, ग्रीड का तो मतलब होता है ज्यादा से ज्यादा पाना, जितना ज्यादा वेल्थ हो सके। मेजरली जो ग्रीड वर्ड है ना, ये जो ग्रीड वर्ड है ये आपका मटीरियलिस्टिक वेल्थ के लिए यूज होता है, मटीरियलिस्टिक वेल्थ के लिए यूज होता है ग्रीड। मटीरियलिस्टिक वेल्थ जितनी ज्यादा से ज्यादा, हवस, भूख, जितनी से ज्यादा मुझे चीजें मिल जाए। ग्रीड मतलब लालच होना। डिजायर का मतलब a wish, a want, a desire to be fulfilled, a need to be fulfilled. Trust का मतलब होता है फेथ दिखाना, किसी चीज में विश्वास रखना। डिग्निटी का राइट मीनिंग यहां पे सोलेमिटी का सिनोनिम अगर तुम पूछोगे, dignity is the right answer, dignity is the right answer. ठीक है भाई, इसके मीनिंग्स एक बार देख लेते हैं। Solemnity means a trait of dignified seriousness, भाई सीरियसनेस के साथ वो काम कर रहा है। Greed means excessive desire to acquire और पोजेस मोर, जितनी ज्यादा मेरे को मटेरियल वेल्थ मिल सके जितना उतना better, that one needs और deserves. Desire means an inclination to want this. Trust means having confidence और faith in. Dignity means the quality of being worthy of respect. Dignity मतलब respectful, worthy, I am capable of doing this, I am worthy enough to win that award, I am worthy of respect from the from the public. तो उसको क्या बोलते हैं? डिग्निफाइड। डिग्निटी है यार, डिग्निटी है इस बंदे के अंदर, क्या बोलते हैं? Dignity is the right answer. आगे मूव ऑन करें, चलो। Mohan always had profound respect. अच्छा, इसमें एक चीज है, इसमें तुम्हें क्या करना है, सिनोनिम नहीं ढूंढना, इसमें आपको ऑपोजिट ढूंढना है। इसमें आपको क्या ढूंढना है? Opposite. Choose the option that is opposite in the meaning to the underline. Underline word है profound. Mohan always had profound respect for Sohan. तो प्रोफाउंड का एंटोनिम क्या होता है जल्दी बताओ। और प्रोफाउंड का मीनिंग ध्यान से समझना, प्रोफाउंड का मीनिंग हम ऑलरेडी पिछले लाइव सेशन में कर चुके हैं। इस सेशन को आपका काम है सिर्फ और सिर्फ सेशन को लाइक करो, और ये जितनी PDFs regular live classes YouTube पे आपके पास चल रही है, ये लर्न करो एप्लीकेशन पे जब आप जाओगे वहां पे फ्री बैचेस करके यार एक बैच है हमारा ओपन कर रखा है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, एक रुपए का बैच है, वो भी एक रुपए आपको पे करने की जरूरत नहीं है। वहां पे कंटेंट सेक्शन में जाना, समझो क्या करना, इसका आंसर जल्दी से बताओ, इसका ऑपोजिट बताना है आपको। करना क्या है, लर्न करो the live learning app download करनी है, लिंक इसका ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। लर्न करो द लाइव लर्निंग ऐप, आप जैसे Just give me a moment, किसका फोन आ गया ये? चलो सुबह सुबह किसका फोन आ रहा है भाई, गलत कर रहे हो। चलो सुनो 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 सुनो, आपको LearnKaro the live learning app download करनी है। लिंक इसका मैंने ऑलरेडी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखा है। वहां पे स्टोर सेक्शन में जाना है। स्टोर सेक्शन में जैसे ही जाओगे ना, वहां पे आपको फ्री बैच दिखेगा। फ्री बैच पे क्लिक करना, वहां पे फ्री बैच के अंदर परचेज भी करने की जरूरत नहीं है। कंटेंट सेक्शन में जाना, ये जितने भी यूट्यूब पे लाइव स्ट्रीम्स हो रही हैं इनकी PDFs आपको मिल जाएंगी कहां पर, LearnKaro एप्लीकेशन के फ्री बैचेस के अंदर। जैसे ही आप स्टोर सेक्शन में जाओगे वहां पे आपको कुछ पेड बैचेस भी दिखेंगे। जैसे हमारा रैंकर्स बैच कल से स्टार्ट हुआ है, अभी उसमें एनरोलमेंट हमने ऑन रख रखे हैं क्योंकि इसके बाद कोई बैच नहीं आएगा आपके पास। कोई स्टूडेंट अगर फ्रॉम स्क्रैच डेडिकेटेड तैयारी करना चाह रहे हैं तो रैंकर्स बैच को प्लीज रेफर करें। मॉक टेस्ट सीरीज का हमने एक ट्रिपल नाइन का बैच निकाल रखा है। मोस्ट अफोर्डेबल बैचेस आप सभी स्टूडेंट्स के लिए निकाल रखे हैं, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। मोहन, LearnKaro एप्लीकेशन जरूर डाउनलोड कर लेना क्योंकि वहां पे नोटिफिकेशन आती रहती है, डेडलाइन कब है, Delhi University के फॉर्म कब भरने हैं, आप कौन सी यूनिवर्सिटी के फॉर्म भरने हैं, नेक्स्ट प्रोसेस क्या होने वाला है, कब डेट शीट आएगी एंड सो ऑन। प्रोफाउंड का मतलब होता है to a very great extent या वेरी इंटेंस, इंटेंसिटी काफी स्ट्रांग है, बहुत ज्यादा स्ट्रांग फीलिंग, बहुत ज्यादा एक्सट्रीम फीलिंग, बहुत ज्यादा डेडिकेशन के साथ, टू अ ग्रेट इंटेंसिटी के साथ कोई काम किया जाए तो उसको बोलते हैं प्रोफाउंड। प्रोफाउंड मतलब बहुत एक्सट्रीम। तो यार डीप कहीं ना कहीं प्रोफाउंड का सिनोनिम है, एक्सट्रीम कहीं ना कहीं प्रोफाउंड का सिनोनिम है। सिंसियर, सिंसियर ऐसे नहीं बोलते सिंसियर एफर्ट, मतलब जस्टिफाइड एफर्ट है यार इसके, प्रोफाउंड का सिनोनिम है। सिर्फ एक चीज है सुपरफिशियल, ये है प्रोफाउंड का antonym. Superficial is the right answer. Superficial का मतलब क्या होता है? सुपरफिशियल का मतलब होता है बाहरी परत, दिखावा। बाहर बाहर से तो ये खुश है पर अंदर ही अंदर ये मेरे को गालियां दे रहा है। सुपरफिशियल मतलब खुश तो है ये, अच्छी अच्छा दिखा रहा है, I am in a good state, I am in good mental state, I am in a good health, I am I am feeling happy for you, but ये ऊपर ऊपर से सिर्फ एक कोट है। उस कोट को जब तुम निकालोगे तो वो सुपरफिशियलिटी बोलते हैं उसको, सुपरफिशियल स्टेटमेंट है, सुपरफिशियल नेचर है उस बंदे का, वो बाहर से कुछ है अंदर से कुछ नहीं है। D for Delhi is the right answer. आगे मूव ऑन करें, चलो भैया आगे आ जाओ। Superficial means trivial, of little substance और सिग्निफिकेंस। सुपरफिशियल मतलब बहुत ही मिनिस्क्यूल, बाहर बाहर से तो अच्छा है बट रियलिटी में उसका कोई सब्सटेंस नहीं है, खोखला है अंदर से। आगे आ जाओ। Select the most appropriate synonym for the word astonishment. सुना होगा कहीं बार, यूज करा होगा कहीं बार, सुना होगा कहीं बार, यूज करा होगा कहीं बार। यस दीक्षा वर्मा, जतिन, देव, मिहिर, मिहिर, जतिन, इंसान का बाप, ये सारे स्टूडेंट्स हर रोज आते हैं लाइव क्लास में और इनका नॉर्थ कैंपस कंफर्म्ड है। मैं आपको लिख के बता रहा हूं, इंग्लिश लैंग्वेज की क्लास कोई किसी को मिस नहीं करनी चाहिए। अच्छा, आज स्टूडेंट वैसे इतने कम है क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स अभी एग्जाम देने गए हैं फिजिकल एजुकेशन का, उसके बाद उनका मैथ्स का एग्जाम होगा। रियलिटी में तुम्हारे एग्जाम चाहे खत्म हो गए हो, तुम्हारे एग्जाम खत्म होंगे नहीं जब तक पंद्रह जून नहीं आएगी, क्योंकि पंद्रह जून के बाद सदमा लगेगा। अच्छा, एक महीने बाद CUET है, वेरी गुड यार एस्टोनिशमेंट का यहाँ पे मतलब होता है वंडर। पहली बात तो एस्टोनिशमेंट का मतलब सिनोनिम वंडर है यहाँ पे। कंपोजर, फ्राइड, एक्सपेक्टेशन, ये क्या डिनोट करते हैं, पढ़ते हैं। ए फॉर अहमदाबाद आंसर सबका सही है। दीक्षा, प्रखर यादव, अनन्या, तनुज, दीक्षा, अमनदीप, तनीषा, केशव, इंसान का बाप, इंसान इंसेन का बाप, हर्ष, जतिन, बहुत बढ़िया। Right answer is A for Ahmedabad. Wonder, astonishment means very surprise, so its antonym, so its synonym will be wonder. भाई मैं बहुत सरप्राइज हो गया, उसको क्या बोलते हैं, एस्टोनिशमेंट। कंपोजर का मतलब होता है सेल्फ सेंट्रल, ऐसे नहीं बोलते बड़ा कंपोज्ड नेचर का है, ज्यादा बात नहीं करता एक दूसरे से और रहता है तो अपने आप में रहता है, तो उसको बोलते हैं काम, कंपोजर, शांत स्वभाव का, धीरज। मेरे बेस्ट फ्रेंड का नाम धीरज है तो धीरज का नाम याद आ रहा है। तो कंपोजर का मतलब होता है कंपोज रहना, सेल्फ सेंट्रल रहना। फ्राइट का मतलब होता है टेरर, ऑ। फ्राइट मतलब हो मैं डर गया, ऐसे फ्राइटनेंट, फ्राइटेंड हो जाना। टेरिफाइड और फ्राइटेंड में बहुत स्लाइट डिफरेंस होता है, बट डिफरेंस होता है। फ्राइट का मतलब एक एक्सप्रेशन है, टेरर ऑ, टेरर ऑ, ऑ का मतलब एक एक्सप्रेशन होता है, ओ, इसका मतलब टेरर ऑ। एक्सपेक्टेशन, सपोजिशन, एक्सपेक्टेशन मतलब मैं अज्यूम करके चल रहा हूं, मैं सपोज करके चल रहा हूं कि तुम तो ये मेरे लिए करोगे ही, मैं सपोज करके चल रहा हूं, मेरी एक्सपेक्टेशन है इस क्लास से, ये ये क्लास में हंड्रेड प्लस लाइक्स तो आराम से पहुंचा देंगे यूट्यूब के ऊपर। तो ये क्या है सपोजिशन, मैं सपोज करके चल रहा हूं तुम्हारे साथ, ठीक है जी। A for Ahmedabad is the right answer. Condescending का सिनोनिम क्या होता है? कॉन्डिसेंडिंग कई बार तुमने reading comprehensions daily word usage में पढ़ा होगा। कॉन्डिसेंडिंग का मतलब क्या होता है बता दो भैया। Very good Jatin, Amandeep. Wonder mean surprise, surprise हो गया या आ, एकदम सरप्राइज मिला उसको, काफी सरप्राइजिंग स्टेटमेंट थी उसके लिए, सरप्राइजिंग इवेंट था जिसके अकॉर्डिंग उसने रिएक्ट किया। कॉन्डिसेंडिंग बताओ भैया। कॉन्डिसेंडिंग का अप्रोप्रिएट सिनोनिम आप सबने बताना शुरू कर चुके हो। कॉन्डिसेंडिंग का अप्रोप्रिएट सिनोनिम होता है बी फॉर बॉम्बे, पैटर्नाइजिंग। एक एक करके इनके मीनिंग समझते हैं। अक्यूजिंग का मतलब होता है किसी को ब्लेम करना, किसी को अक्यूज करना, भाई तूने कुछ गलत किया है, उसको अक्यूज करने को बोलते हैं। क्रिएटिंग मतलब creating an art, to build something, to draw something, to create something या to make something an existent an existing object, उसको बीइंग में लेके आना, उसको बोलते हैं क्रिएटिंग। स्टिमुलेटिंग का मतलब होता है कॉपी करना, स्टिमुलेशन, ऐसे नहीं तुम्हें बोलते हैं एक स्टिमुलेटिंग एनवायरनमेंट में आपको लेके जाएगा जाया जाएगा। जैसे वीआर, वर्चुअल वर्चुअल रियलिटी क्या होती है, आपको सामने पहाड़ दिखेंगे, रियलिटी में वो पहाड़ है नहीं, बट वो एक्सपीरियंस ऐसा है कि वो आपको स्टिमुलेट करेगा कि आप उसी एनवायरनमेंट में जी रहे हो। इसका मतलब कॉपी करना, उस एनवायरनमेंट का रेप्लिका बनाना, उसको बोलते हैं स्टिमुलेटिंग। पैटर्नाइजिंग का मतलब होता है, पहली बात तो कॉन्डिसेंडिंग का मतलब क्या होता है, सुपीरियर नेचर दिखाना। दिखाता हूं कॉन्डिसेंडिंग का मतलब क्या होता है। कॉन्डिसेंडिंग मीन शोइंग और कैरेक्टराइज्ड बाय पैटर्नाइजिंग और superior attitude towards others. Condescending हो रहा है, ये जो इसकी जो प्रेजेंस है ना इस ग्रुप के अंदर काफी कॉन्डिसेंडिंग है, काफी आ, ये बोल सकते हो कि काफी सुपीरियर शो करता है ये दूसरों को, इसका एटीट्यूड काफी ओवरवेलमिंग है, ओवर पावरिंग है। लिख लो कॉन्डेसेंडिंग, पेट्रोनाइजिंग, ओवरवेलमिंग, कि इसके आने पे यार मैं कुछ बोल ही नहीं पाता, इसके आर्ग्यूमेंट्स में कुछ लड़ लड़ ही नहीं पाता। ये जो इसकी पर्सनालिटी है, तुमने तुम्हारे फ्रेंड्स ग्रुप में भी बहुत सारे लोग होंगे, लोग होंगे ऐसे, हो सकता है तुम भी ऐसे ही हो, मेरे को लगता है तुम ऐसे हो गए। ओवरवेलमिंग या ओवर पावरिंग कि भाई एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाना, नॉट फिजिकली बट एक दूसरे के ऊपर चढ़ जाना मतलब बातों में। कॉन्डेसेंडिंग का मतलब एक सुपीरियर एटीट्यूड शो करता है टुवर्ड्स अदर्स, ठीक है जी। नहीं, narcissist is something different. Narcissist तो वो होता है जिसको अपने अलावा कुछ दिखता नहीं, जो खुद की ब्यूटी में खो रखा है, शीशे पे देख के वाह मैं कितना सुंदर हूं, और मोबाइल पे देख के वाह भाई पाउट करके ले भाई स्नैपचैट पे स्ट्रीक देख, मैं good morning good morning everyone, मैंने ऐसे किया हुआ है, मैंने भी ऐसे कॉलेज में किया हुआ है, घबराओ मत, तुम अकेले नहीं हो ऐसे, और तुम मेंटली सिक नहीं हो इस केस में, सब करते हैं, ये ह्यूमन नेचर है। नार्सिसिज्म तो यार बड़ा नॉर्मल हो गया आज के दिन में, ठीक है। आगे मूव ऑन करें। Select the most appropriate antonym of the given word embark. Embark का मतलब होता है to commence on a good note, to commence on a healthy note. लिख लो, to commence on a healthy note, to commence on a healthy note. एक हेल्दी नोट पे स्टार्ट करना, एक हेल्दी नोट पे कमेंस करना। ऑन अ हेल्दी नोट इसलिए लिखा कि भाई पॉजिटिव स्टार्ट है। एम्बार्क का मतलब तुम ये मत समझना बार्किंग कि कोई घर में आया कुत्ते ने भौंकना शुरू कर दिया, एम्बार्क, अरे ये मतलब नहीं है। To commence, to start, to welcome on a positive healthy note. यहां पे हेल्दी नोट का मतलब है पॉजिटिव, पॉजिटिव नोट। यहां पे हेल्दी का मतलब हेल्थ से नहीं है, वाइब से है, पॉजिटिव वाइब, पॉजिटिव वाइब से, ठीक है जी। सी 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 एम्बार्क का एंटोनिम बताना है, फंस गए ना, जो मैं बोलना चाह रहा था, जिस चीज में मैं तुम्हें फंसाना चाह रहा तुम फंस गए। सिनोनिम नहीं पूछा, सिनोनिम नहीं पूछा, एंटोनिम पूछा है, फंस गए तुम उसी जाल, उसी माया जाल में फंस गए जिसमें नहीं फंसना चाहिए था, जिसमें हर एक बच्चा फंस जाता है। पिछला क्वेश्चन सिनोनिम का क्या, तो ये इंस्ट्रक्शन पढ़ा नहीं, ये भी सिनोनिम का क्वेश्चन होगा, एंटोनिम का क्वेश्चन है भाई मेरे, एंटोनिम का क्वेश्चन है, ठीक है यार। एम्बार्क का मतलब कमेंस करना, बोर्ड का मतलब होता है, मैं बता देता हूं, ऑन बोर्डिंग समझी है, किसी एयरक्राफ्ट, किसी प्लेन पे, शिप पे चढ़ना या ऑन बोर्डिंग इसको बोलते हैं। किसी एयरक्राफ्ट में जब तुम जाते हो तब अनाउंसमेंट होती है ना, boarding for this flight has started. Launch करना मतलब किसी चीज को लॉन्च करना, स्टार्ट करना, इनिशिएटिव लेना। कमेंस करना अगेन स्टार्ट करना। Finish will be the antonym. D for Delhi is the right answer, D for Delhi is absolutely right. आगे मूव ऑन करें, चलो भाई, ओके।
बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये ग्रामर तुम्हारी टेस्ट करता है, उसके रूल्स तुम्हें कितना आते हैं नहीं आते। इसमें ऐसे कुछ ऑप्शन होते हैं, option one is true, option two is false, option two is true, option one is false, both options are true या both options are false. Select the two statements, read the two statements and given below and select the right answer. In the statement Sara wins, Sara swims quickly, quickly is an adverb, ये स्टेटमेंट ट्रू है, यस और no? An adverb is the word that modifies a verb और एन एडजेक्टिव। जल्दी से बता दो, और मैं तब तक तुम्हारे टेलीग्राम पे, भाई सारे टेलीग्राम ग्रुप पे ज्वाइन है, यस और नो? तुम्हारे टेलीग्राम ग्रुप पे आज का शेड्यूल भेज देता हूं, तुम्हारे टेलीग्राम ग्रुप पे आज का मैं भेज रहा हूं शेड्यूल। चलो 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 भाई, C for Calcutta, both are true, absolutely. पहली बात तो Sara swims quickly, quickly is an adverb, क्योंकि जो एडवर्ब होता है ना वो टाइम प्लेस को दर्शाता है, उसके एक्सप्रेशन को दर्शाता है। तो यस, ये ट्रू स्टेटमेंट है, बिकॉज क्विकली का मतलब बहुत जल्दी, फास्ट। क्विकली एक एडवर्ब की तरह फॉर्म कर रहा है, एडवर्ब की तरह काम कर रहा है, क्योंकि एडवर्ब जो होते हैं वो होते हैं किसी टाइम या प्लेस को डिनोट करने वाले। Second, an adverb is the word that modifies a verb और एन एडजेक्टिव, ये भी सही है। ये वर्ब और एडजेक्टिव को वर्ब और एडजेक्टिव को मॉडिफाई करते हैं। एडवर्ब वर्ब या एडजेक्टिव को मॉडिफाई करते हैं और एडजेक्टिव नाउन या प्रोनाउन को मॉडिफाई करते हैं। तो दोनों is true. C for Calcutta is the right answer. C for Calcutta is absolutely right. आगे मूव ऑन करें, चलो भाई। An adjective is a word that modifies a noun और अ नाउन फ्रेज, ये मैं ऑलरेडी पिछले क्लास में, पिछले क्वेश्चन में बताया है। हाँ, ये स्टेटमेंट तो ट्रू है। टेरिबली इज एन एडजेक्टिव, ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, वेरी इंपॉर्टेंट, कंफ्यूज करेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बताओ, कंफ्यूज करेगा ये। चलो चलो जी, टेलीग्राम ग्रुप पे देखो, मैंने डाल दिया है, मैंने आज का शेड्यूल डाल दिया टेलीग्राम ग्रुप पे। चलो चलो चलो, A for Ahmedabad, terribly, terribly is the right answer, terribly is the right answer, yes और no? Terribly, terribly, very good. Tanuj, Prakhar, Keshav, Amandeep, very nice, very good effort. Tanisha, भाई A for Ahmedabad is the right answer.
A for Ahmedabad is the right answer. An adjective is a word that modifies, ये भाई ये तो ट्रू है। Terribly is not an adjective, terribly is not an adjective. तो टेरिबली क्या है वो समझते हैं। ये स्टेटमेंट फॉल्स है, ये स्टेटमेंट क्या है? फॉल्स। ये स्टेटमेंट फॉल्स है, ये स्टेटमेंट ट्रू है। पहली बात तो right answer is option one, A for M, A for Ahmedabad is the right answer, A for Ahmedabad is the right answer. कैसे? It is true that option one terribly is an, uh, an adjective is a word that modifies, तो स्टेटमेंट वन तो ट्रू है। बट ये देखो स्टेटमेंट टू के बारे में क्या बोल रहे हैं, terribly is not an adjective but an adverb, the correct form of adjective here would be terrible. भाई यहां पे टेरिबली स्टेट बता रहा है, टेरिबली मतलब एक स्टेट ऑफ अफेयर, क्या चल रहा है उसके मन घटित, क्या कहानी चल रही है वो बता रहा है। तो टेरिबली इस केस में, टेरिबली इस केस में एक एडजेक्टिव है। अगर मेरे को सॉरी टेरिबली इस केस में एक एडवर्ब है, अगर मेरे को इस एडवर्ब को एडजेक्टिव में कन्वर्ट करना है तो टेरिबली नहीं होगा, उसको हम बोलेंगे टेरिबल, उसको हम बोलेंगे टेरिबल। यस और नो? तो A for Ahmedabad is the right answer, option one is true but option two is false. Very good. ये एक एडवर्ब है टेरिबली, और टेरिबल क्या है? ये है एक एडजेक्टिव, ये एक एडजेक्टिव है। आगे मूव ऑन करते हैं, आ जाओ भाई। Read the two sentences, same instruction है, बता दो। The cashier counted the money is an active voice. Active passive का क्वेश्चन है भाई, ये तो पता लग गया होगा ट्रू है। स्टेटमेंट टू बता दो बस क्या है। The thieves were chased by the dogs is an active voice. भाई were chased by the dogs, पहली बात तो वर चेज्ड जहां भी आ जाए और बाय जहां भी आ जाए वो एक्टिव नहीं रहता, वो पैसिव रहता है। तो ये स्टेटमेंट फॉल्स है क्योंकि ये एक्टिव नहीं होना चाहिए था, ये क्या होना चाहिए था? पैसिव। ये एक्टिव नहीं होना चाहिए था, ये पैसिव होना चाहिए था। बस इतना ही तो बात थी, इतनी सी बात है, मुझे तुमसे प्यार है। ठीक है जी, ये ट्रू ये false. Right answer is A for Ahmedabad is the right answer. Option one is true, option two is false. ठीक है जी, A for Ahmedabad is the right answer. Very good. आगे आ जाओ, आगे आ जाओ। आ, ये क्या प्रॉब्लम हो गई? अच्छा कुछ प्रॉब्लम आ गया, ठीक है। फिफ्टींथ खा गए क्या हम? ना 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 ना, ये तो एट्थ पे आए थे हम, कुछ प्रॉब्लम हो गई। Just give me a moment, एक बार मैं टेस्ट कर लूं, कुछ तो प्रॉब्लम है। द कैशियर के बाद वाला क्वेश्चन कौन सा है, एक मिनट देखने दो। ठीक है ठीक है, रुक जाओ एक मिनट रुक जाओ।
Just give me a moment, कुछ क्वेश्चंस मिसिंग है अभी मैं बता रहा हूं। A for Ahmedabad, yes Kevin, yes Kevin Bhardwaj, absolutely right. ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड मीनिंग आ गए हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। चलो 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 देखिए भैया, स्टार्ट करें इनको। यहां तक तो हमने कर लिया ना, ठीक है, ये रह गए थे, स्टार्ट करते हैं। चलो match the following, word meaning है, मैच करना शुरू करो। लेज का मतलब क्या होता है? पहली बात तो अ प्रोजेक्टिंग एज, ये फ्रॉम फ्रॉम अ माउंटेन होना चाहिए, ऑन अ माउंटेन नहीं होना चाहिए। लेज का मतलब क्या होता है? ठीक है, yes Dipesh, Dipesh Pradhan, media aptitude की क्लासेस आपकी करवाई जाएंगी। Dipesh, I think you are a LearnKaro premium batch student, तो आपके पास तो सारी क्लासेस वहां पे ऑलरेडी अपडेटेड है। फिर भी मीडिया स्टडीज की, मीडिया एप्टीट्यूड की जो टॉप मोस्ट क्वेश्चन है वो मैं आपके पास यूट्यूब पे भी करवा दूंगा। बाय लगता है, यस अमनदीप, ठीक है। चलो लेज अ प्रोजेक्टिंग एज, पहली बात तो लेज का मतलब क्या होता है? मस्टर अप, प्लंज, अपब्रेडिंग। देखो चारों काफी न्यू वर्ड्स हैं, कंपैरेटिवली न्यू वर्ड्स है, हो सकता है तुमने ना सुने हो, बट यार एक बात बताऊं, मस्टर अप कहीं ना कहीं तुमने सुना होगा, इसका मतलब होता है गैदर अप, मतलब इकट्ठे हो जाओ, टू गैदर, टू गैदर और ब्रिंग टुगेदर। तो बी थ्री आना चाहिए, बी थ्री है कहीं? बी थ्री सिर्फ एक जगह है, बी थ्री सिर्फ एक जगह है, तो राइट आंसर तो इस केस में ए होना चाहिए। समझ पा रहे हो? राइट आंसर इस केस में ए ए होना चाहिए। Right answer is A for Ahmedabad, yes और नो? बी थ्री है यार, मस्टर अप मतलब टू गैदर, टू गैदर और ब्रिंग समथिंग, टू गैदर और ब्रिंग समथिंग, hence A for Ahmedabad is the right answer. Ledge क्या होती है? लेज एक तरह की शेल्फ होती है जिसके ऊपर खड़े होके आप माउंटेन रेंज या माउंटेन की हिल्स देख सकते हो। ठीक है जी, ledge a projecting edge from a mountain, basically एक एज है, एक शेल्फ है जिसको आप देख सकते हो फ्रॉम अ डिस्टेंस और आप माउंटेन की रेंज वहां से देख सकते हो, उसको बोलते हैं लेज। ठीक है जी, कोई प्रॉब्लम तो नहीं इसमें? A narrow horizontal surface, ledge को एक और लिख लो, ये नैरो होता है, narrow horizontal surface, narrow horizontal surface जिसपे अपने हाथ रख के आप देख सकते हो एक माउंटेन। तो लेज का मतलब होता है ये, मस्टर अप का मतलब होता है टू गैदर और ब्रिंग टुगेदर, प्लंज का मतलब होता है टू डाइव, डाइव करना किसी सी में, किसी ओशन में, किसी स्विमिंग पूल में डाइव करना। अपब्रेडिंग का मतलब होता है रेप्रीमांड, रेप्रीमांड का मतलब क्या होता है? अपब्रेड करना किसी को, मतलब एक ऑफिशियल धमकी देना, ऑफिशियल वार्निंग देना, ऑफिशियल स्कोल्डिंग मैंने बताया था। रेप्रीमांडिंग, रेप्रीमांडेशन, रेप्रीमांडेड का मतलब होता है ऑफिशियल स्कोल्डिंग। एक अथॉरिटी में किसी तुम्हारे जूनियर ऑफिसर ने कोई काम नहीं किया जो तुमने दे रखा था, तो तुमने उसको क्या किया? अपब्रेड किया, अपग्रेडिंग हुई उसकी, सरेआम उसकी बेइज्जती करी गई ऑफिशियली कि अगर ये दोबारा हो गई चीज तो मेरे से बुरा कोई नहीं होगा, उसको बोलते हैं ऑफिशियल स्कोल्डिंग। ठीक है जी, तो right answer is A for Ahmedabad. आगे मूव ऑन करते हैं, चलो आगे आ जाओ।
नेक्स्ट आ जाओ, स्क्रैप्ड, बेकनिंग, कंट्री साइड, ग्लैड। ये कंपैरेटिवली इजी होगा क्योंकि यार ग्लैड तो तुम्हें पता, तुम्हें मतलब पता है इसका ग्लैड का मतलब क्या होता है, I am happy today, I am very much glad. Glad या गे का मतलब भी क्या होता है, हैप्पी, यस और नो, ग्लैड, गे, हैप्पी, ठीक है जी। तो डी टू आना चाहिए, डी टू पहले तीन में ऑप्शन डी हटा देंगे हम क्योंकि ऑप्शन डी में डी वन था, ठीक है। अच्छा, इस पूरे के पूरे क्वेश्चन में थोड़ी सी प्रॉब्लम है, यहां पे ए टू नहीं आना चाहिए, ये ए कितना आना चाहिए, थ्री आना चाहिए, समझो, क्योंकि वन टू थ्री फोर, यहां पे ए बी टू था, डी बी टू था, इसलिए थोड़ा सा कंफ्यूजन हो सकता है। और यही आंसर होने वाला है क्योंकि जब मैं इसको सॉल्व कर रहा था तो यही आंसर आ रहा था भाई, मैं बता दूं पहले। स्क्रैप का मतलब होता है स्क्रैच कर देना, स्क्रैच कर दिया, स्क्रैप कर दिया। ए का थ्री, तो ए का three, the right answer is C for Calcutta. Countryside मतलब रूरल रीजन, जो गांव कस्बों के एरिया होते हैं तुम्हारे आसपास गांव कस्बे, उसको बोलते हैं कंट्री साइड। ये अमेरिकन टर्म है, अमेरिका में यूज होता है, इंडिया में तो बोलते हैं भाई गांव चल रहा क्या, कस्बा चल रहा क्या। आ, कुछ लोग तो एनसीआर को भी कंट्री साइड बोलते हैं। हाय हाय हाय, तौबा तौबा, क्या बोलते हैं सर, एनसीआर तो शहर है, दिल्ली वाले बोलते हैं एनसीआर को कंट्री साइड। बेकनिंग का मतलब होता है सिग्नलिंग, भाई कुछ सिग्नल करना, वो देख इनडायरेक्ट सिग्नल, इनडायरेक्ट हिंट देना, देख कोई आ रहा है, देख कोई आ रहा है, चुप हो जा, चुप हो जा, वो आ रहा है, उसको क्या बोलते हैं, सिग्नल करना। तो बी का four, right answer is A three B four C one D two, right answer is C for Calcutta. Very good, awesome, आ जाओ। Select the word or a group of words from the given options you consider the most appropriate for the blank space. Mahatma Gandhi was a lover of humanity and a dash believer in the goodness of human nature. ध्यान से समझना, डैश बिलीवर, डैश बिलीवर एक बहुत ही कॉमन वर्ड है जो यहां बहुत बार यूज होता है, मतलब एक सेंटेंस में नहीं, कई सेंटेंसेस में आपको देखने को मिलेगा ये वर्ड, कई बार आपको यूज होता हुआ दिखेगा। तो कौन सा वर्ड है, स्टॉन्च, पावरफुल, चीयरफुल या hopeful? A B C D, Noida को बोलते हैं लोग, मिहिर। ओके चलो भाई, सेशन को लाइक कर दो जी, बार बार मत बुलवाओ जी, हंड्रेड प्लस लाइक अभी के अभी हो जाने चाहिए जी, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, स्टार्ट करें। ये राइट आंसर इस केस में ए फॉर अहमदाबाद है, staunch believer is the right answer. Staunch का मतलब होता है फर्म या डिटर्मिन्ड, डिटर्मिनेंट या डिटर्मिन्ड, मतलब ये काफी निष्ठा के साथ फर्म बिलीवर है। स्टॉन्च बिलीवर कई बार यूज होता है। पावरफुल का मतलब क्या होता है? पावरफुल मतलब होता है स्ट्रेंथ। यार बिलीविंग में स्ट्रेंथ का कोई रोल ही नहीं है, पावरफुल जहां भी आ जाए, powerful is denoting strength. Strength का कहीं मतलब ही नहीं है बिलीविंग के साथ। कोई अगर किसी के पास स्ट्रेंथ नहीं होगी तो वो बिलीव नहीं कर पाएगा क्या? सिमिलरली होपफुल, आशा रखना, चीयरफुल, उत्साह में रहना, वाह जी वाह, चीयरफुल है, अरे मेरे पास तो एनर्जी बहुत ज्यादा है, मैं वहां जाऊंगा खेलने। चीयरफुल रहना तो यार एक तरह का हाइपर एक्टिविटी है। ये भी फिजिकल मूवमेंट है, ये मेंटल मूवमेंट है, ये भी फिजिकल मूवमेंट है। स्टॉन्च का मतलब होता है फर्म बिलीवर, हाँ दृढ़ निश्चय के साथ ये बिलीव करता है इस आइडियोलॉजी में, डिटरमिन्ड। तो staunch believer, A for Ahmedabad is the right answer. Staunch devotee, उसको काफी भरोसा है, very good. Mihir Gurung, very good. तो right answer is A for Ahmedabad. आगे मूव ऑन करें, चलो भाई। Select the word from the given options you consider the most appropriate. Again, same instruction है। The Election Commission on Saturday dash that the assembly elections in 5 states will be held from November 12 to December 14. Pronounced, announced, promu-, promulgated या issued. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, बता दो भाई इसका आंसर क्या होगा। इलेक्शन कमीशन ने सैटरडे को क्या किया? प्रोनाउंस किया, अनाउंस किया, प्रोमुलगेटेड किया या इशूड किया? लास्ट 7 क्वेश्चन हमारे पास रह गए हैं। चलो, पहली बात तो प्रोनाउंस्ड का मतलब होता है वेरी नोटिसेबल। प्रोनाउंस्ड और अनाउंस्ड में बच्चे कंफ्यूज होंगे यहाँ पे, प्रोनाउंस्ड अनाउंस्ड में कंफ्यूज होंगे। Right answer is B for Bombay is the right answer. Pronounce का मतलब होता है very noticeable, very noticeable. Announced का मतलब होता है अनाउंसमेंट करना, डिक्लेयर करना, सबको बताना, हां मैं अनाउंस कर चुका हूं, पब्लिक डोमेन में उसको लेके आना, उसको सभी जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं उनको इंफॉर्मेशन पहुंचाना कि ये चीज हो रही है, और जो जो लोग उस इवेंट से इंपैक्ट हो रहे हैं उनको इंफॉर्मेशन पहुंचाना, हाँ this is happening for reality. Announcement is the right answer, announce is the right answer. Promulgated का मतलब होता है to bring a law into action. भाई लॉ तो बन गया, but to bring law into action, भाई उस लॉ को एक्शन में भी तो लेके आना है। To bring, to bring law into action बोलते हैं प्रोमलगेटेड। और इशूड का मतलब होता है इशू करना किसी चीज का। इशूड एक गवर्नमेंट अथॉरिटी करती है, और इशू पता क्या होता है? इशू लेटर्स होते हैं, कोई स्टेटमेंट इशू नहीं होती, एक official letters, written documents issue करे जाते हैं। Right answer is B for Bombay, very good, B for Bombay is right answer. आगे आ जाओ, पैरा जंबल्स पे आ गए हैं भैया, बहुत बढ़िया। लास्ट 7 क्वेश्चन जल्दी से करो, बहुत इजी क्वेश्चन है, अच्छे क्वेश्चन है पैरा जंबल्स के, 3-4 क्वेश्चन करेंगे, स्टार्ट करते हैं। गलत हो गया, बी फॉर बॉम्बे, ठीक है, वेरी गुड सत्यम, परफेक्ट।
He does not look, पहली बात तो सबसे पहला स्टेटमेंट है यू कांट जज, यू कांट जज what a book by its cover. ये तो एक ईडियम है कि तुम यार एक बुक के अंदर क्या लिखा है, कितनी अच्छी है, उसके कवर से नहीं जा सकते, क्योंकि कवर एक सुपरफिशियल, अभी हमने वर्ड पढ़ा, एक सुपरफिशियल कोट है, कोटिंग है, वो रियल सिचुएशन हो सकता है ना बताए तुम्हें। तो यू कांट जज a book by its cover reality में एक ईडियम या फ्रेज होता है, उसका मतलब होता है तुम किसी की पर्सनैलिटी सिर्फ एक मीटिंग में उसकी सुंदरता से नहीं पहचान सकते। कोई देखने में बहुत सुंदर है, बट जब वो बोल रहा है, वो गालियां बक रहा है, तो वो तुम्हारे किसी काम का नहीं है, तुम उससे सोशलाइज ही नहीं करना चाहोगे, मिलना ही नहीं चाहोगे, सीखने की तो बात अलग, you won't be able to even communicate to the person. You can't जज a book by its cover. तो पीआर साथ में होगा। देखो अभी मैं बाकी स्टेटमेंट को नहीं उठा रहा, पीआर साथ में कहां है? एक यहां है और कहीं नहीं है पीआर साथ में, आरपी है साथ में, आरपी थोड़े ना, ऐसे थोड़ा ना हो सकता है, a book by its cover you can't जज। तो right answer is A for Ahmedabad. मैंने उठाया भी नहीं, मैंने सिर्फ दो स्टेटमेंट दो स्टेटमेंट से आंसर निकाल दिया। इसको बोलते हैं ट्रिक। क्या? He does not look good. अब मैं इसको वेरीफाई कर लेता हूं, पहले एस आना चाहिए फिर Q. He does not look good, very, he does not look very intelligent, but you can't जज a book by its cover. तो S Q P R is the right answer. हाँ भाई, अच्छा लॉजिकल मीनिंगफुल सेंटेंस बन रहा है, पैराग्राफ बन रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। A for Ahmedabad is the right answer. आगे मूव ऑन करें, चलो सेम तुम अगर पेयर्स बनाओ, देखो यार इस केस में तुम्हें क्या करना है, अगर तुम पेयर्स बना लोगे ना तब भी तुम्हारा काफी हद तक फायदा हो जाएगा। अगर तुम पेयर्स बनाओगे काफी हद तक फायदा हो जाएगा। जैसे इसमें कहीं ना कहीं पेयर पेयर बन रहा होगा, उसके बेसिस पे तुम ऑप्शंस को एलिमिनेट करना शुरू कर सकते हो। समझ पा रहे हो? ऑप्शंस को एलिमिनेट करना शुरू करो फिर, और जल्दी से सेशन को लाइक करो। अरे वाह, हंड्रेड प्लस स्टूडेंट जुड़ चुके हैं हमारे साथ, जल्दी से हंड्रेड प्लस लाइक्स हो जाने चाहिए अभी के अभी। स्टार्ट करें, चलो चलो जल्दी से भगाते हैं इसको। Evidence of a crisis in the party politics can be found. पहली बात तो एविडेंस के साथ फाउंड आना चाहिए, एविडेंस मिलता है ना कहीं ना कहीं से, तो evidence can be found. R Q होगा, आर क्यू मैंने एक पेड़ निकाला, देखूं भाई आर क्यू है, हां यहां है, यहां है आर क्यू नहीं है, यहां है आर क्यू नहीं है, यहां क्यू आर है। Right answer is A for Ahmedabad. दो स्टेटमेंट के बल पे पूरा पैराजंबल सॉल्व, इसको बोलते हैं ट्रिक, प्रैक्टिस, इससे होंगे तुम्हारे क्वेश्चन सॉल्व। इस पे तुमने आर क्यू निकाला, यस और नो? भाई सबने आर क्यू निकाला था ना। आ, गट्टू, निशा, प्रखर, तनुज, डीएम, सत्यम, मोहित, हर्षित अग्रवाल, प्रखर, Keshav Prajapati, absolutely R Q P S is the right answer, yes और no? Evidence of a crisis in party politics can be found in the decline in party. अब इसको मैं वेरीफाई कर लेता हूं। इन द पार्टी, क्या पार्टी के आगे खत्म होगी statement? In the party membership, जो भी उस पार्टी के अंदर मेंबरशिप ले रहे हैं। फिर इसको बोलते हैं पार्टीशनशिप। पार्टीशनशिप मतलब उस पार्टी के अंदर जो स्टेक होल्डर्स हैं, एक तो होते हैं मेंबर्स जो सब्सक्रिप्शन मॉडल पे या जो कार्यकर्ता होते हैं मेंबरशिप होते हैं। पार्टीशनशिप मतलब जो उस पार्टी के फाउंडर्स हैं, जो उन्होंने, जो उन, जो लोगों ने, जो पॉलिटिशियन ने वो पार्टी बनाई है, partisanship as well as in the rise of anti party. हम ये बताना चाह रहे हैं, एविडेंस मिल रहे हैं कि पॉलिटिकल पार्टी का क्राइसिस है, अब ये डूब रही है। क्यों? एंटी पार्टी ग्रुप्स हो गए, पार्टी के अगेंस्ट मूवमेंट हो रही है, इस पार्टी ने ये घपला किया, इस पार्टी ने वो करप्शन हैंडल किया, इस करप्शन, इस पार्टी ने ये फलाना कांड कर दिया, समझ पा रहे हो? ये ये फलाना, इसके खिलाफ एविडेंस इकट्ठा हो रहा है। और उससे एक चीज और हो रही है, पार्टी की जो मेंबरशिप है, उसके जो फाउंडर्स की नींव है वो हिल रही है, मेंबरशिप कम हो रही है, नींव हिल रही है। Right answer is A for Ahmedabad, very good. आगे आ जाओ, चलो choose the most appropriate option to identify the meaning of the word idiom phrase. अब ईडियम फ्रेज का मीनिंग बताना है तुम्हें, इंपॉर्टेंट है, बढ़िया है, जल्दी जल्दी से बताओ। Be out of action, be out of action. अरे thirty thirty likes to go. Thank you so much, thank you so much Harsh gamers, thank you so much for all the appreciation. आपको सब्सक्राइब करना है चैनल को, नोटिफिकेशन बेल दबा देना। बारह बजे मैं आऊंगा न्यूमेरिकल एबिलिटी की बहुत धांसू क्लास लेके, मजा आएगा, मेरा प्रॉमिस है। न्यूमेरिकल एबिलिटी की धांसू क्लास बारह बजे। और टेलीग्राम ग्रुप पे मैंने ऑलरेडी स्केड्यूल शेयर कर दिया है, टेलीग्राम ग्रुप पे मैंने ऑलरेडी स्केड्यूल शेयर कर दिया है। ये तो तुमने आंसर पहले देख लिया होगा। बी आउट ऑफ एक्शन मतलब to get punishment, to get reward, to to become dysfunctional. अगर मैं अगले दस दिन तक, ध्यान से समझना, अगर मैं अगले दस दिन तक यूट्यूब पे लाइव ना आऊं या कोई वीडियो पोस्ट ना करूं, तो तुम बोलोगे he is now out of action, he has become dysfunctional. Right answer is C. तुम ये नहीं बोलोगे he has gotten punishment या he must be rewarded या he have he has become super active. Super active तो एंटोनिम है, डिसफंक्शनल का मतलब होता है काम नहीं हो पा रहा। सिंपल मीनिंग बता रहा हूं, काम नहीं हो पा रहा, कंटेंट ब्लॉक हो चुका है। एक चीज होती है कंटेंट ब्लॉक या वर्क ब्लॉक, इतना ज्यादा तुमने काम कर लिया, तुम आ ही नहीं पा रहे, तुम काम कर ही नहीं पा रहे। बी आउट ऑफ एक्शन, अब एक्शन तुम खत्म हो गए, तुम बिल्कुल नॉर्मल स्टेट में, रिलैक्सिंग स्टेट में हो, यू हैव बिकम डिसफंक्शनल, तुमसे फंक्शन नहीं हो पा रहा, काम नहीं हो पा रहा। C for Calcutta is right answer. चलो, learning from the school of hard knocks, इस ईडियम का क्या मतलब होता है? Learning from the school of hard knocks, learning things from experience, learning things from others, learning things from environment, learning things through difficult experiences. Hard knocks का मतलब समझ गए? जिंदगी तुम्हें मुक्का मारेगी, life will beat you up, you have to stand up again. वो नॉक की बात कर रहे हैं, उस मुक्के की बात कर रहे हैं। चलो भाई चलो, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। Art block, very good. Art block भी हो जाता है, इसको बोलते हैं आर्ट ब्लॉक। अच्छा अच्छा स्टेटमेंट है यार, मिहिर ने अच्छी चीज बताई। आर्ट ब्लॉक मतलब बताऊं क्या, एक आर्टिस्ट है, उसने बहुत बढ़िया पेंटिंग बनाई, उसके बाद वो छह महीने आउट ऑफ फंक्शन, डिसफंक्शनल, समझ ही नहीं आ रहा उसको बनाना क्या है, उसको पता ही नहीं बनाना कैसे है, समझ पा रहे हो?
चलो very good. Learning from the school of hard knocks का मतलब यह है learning from things through difficult experiences. बहुत ही बैड एक्सपीरियंसेस हुए हैं, दिक्कत ऐसे नहीं होते, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। गोताखोर सिंधु में डुबकियाँ लगाता है, ऐसे सम, समझ पा रहे हो? वो बोलना चाह रहे हैं बेसिकली कि यार जितने भी लाइफ एक्सपीरियंसेस होते हैं ना, वो टफ एक्सपीरियंसेस से आते हैं, डिफिकल्ट सिचुएशन से आते हैं, मार खा के, मुँह पे मुक्का खा के आते हैं। ऐसे अगर सब कुछ अच्छा चलता रहेगा तो कैसे चलेगी जिंदगी? जिंदगी का नाम ही ऐसे अपसाइड डाउन है, हमेशा सेम लेवल पे नहीं चलती। Learning from the school of hard knocks का मतलब यह है learning through difficult experiences. D for Delhi is the right answer, D for Delhi is absolutely right. ठीक है जी, चलो raise some, raise some hackles, very good. Raise some hackles, hackles का मतलब क्या होता है? हैकल्स का मतलब होता है फालतू के बातें करना या इसकी कमियाँ उठाना ताकि इसको चिढ़ चिढ़ मचे। रेज सम हैकल्स, जैसे तुम्हारे कजन भाई बहन आते हैं कभी कभी और कहते हैं और पढ़ाई कैसे चल रही है, तो they are raising some hackles. तुम्हारी जिंदगी की परेशानियाँ, तुम्हारी जिंदगी के difficulties, turns, ups and downs, वो पॉइंट आउट करते हैं, पिक पॉइंट करते हैं ताकि तुम्हें दर्द हो। जले पर नमक छिड़कना, तुम्हारा ब्रेकअप हो गया और क्या हाल है आजकल तो वो उसके साथ है। टू टू रेज सम हैकल्स, तो क्या होगा? टू अनॉय, टू मेक, भाई हैप्पी तो नहीं कर रहे तुम्हें, to make someone happy, to to do a great task, बहुत बढ़िया काम किया उन्होंने, नहीं। To sit idle, sit idle भी नहीं बैठ रहे, तो वो तो तुम्हें क्या कर रहे हैं, अनॉय करने की कोशिश कर रहे हैं, अनॉय करने की कोशिश कर रहे हैं। इसका मैं एक बहुत बढ़िया स्टेटमेंट, एक एग्जांपल तुम्हारे पास लेके आया था, मुझे लगा स्टूडेंट्स को बताना चाहिए। लिख लो यार, right answer is to annoy, क्योंकि right answer is to annoy, लिख लो इसको। रेज सम हैकल्स मतलब होता है टू ग्रेटली इरिटेट और अनॉय और एग्रीवेट वन। एग्रीवेट का मतलब उसको भड़काना, उसको इंस्टिगेट करना, और वो ताकि जले, चिड़े, वो काम ना कर पाए, वो रोए, ऐसे करना उसको। ठीक है जी, अब ध्यान से समझो, इसका मैं एक स्टेटमेंट लेके आया था तुम्हारे पास, the politician, the politician has a gift, has a a gift for raising, for raising his opponents, for raising his opponents hackles during debates, during debates. इस लाइन का मतलब क्या है कि भाई जो पॉलिटिशियन है ना, उसके पास एक इनहेरेंट पावर है, एक इनहेरेंट ट्रेट है। गिफ्ट मतलब भगवान से दिया हुआ तोहफा, नेचुरल गिफ्ट है उसके पास। जब भी वो डिबेट में जाता है ना, वो अपने ओपोनेंट्स की, वो अपने ओपोनेंट्स की ऐसी तैसी कर देता है आर्ग्यूमेंट्स में। To raise his opponents hackles, उनकी खामियाँ निकाल निकाल के उनको इतना कर देता है कि भाई परेशान मत कर भाई मेरे को, मैं चुप रहूँगा। तो क्या होता है, the the politician, the politician has a gift for raising his opponents hackles during debates. वो डिबेट में इतना तगड़ा बोलता है। ठीक है जी, चलो आगे मूव ऑन करें। चलो choose the most suitable, last three questions for the day, जल्दी समझो। चलो choose the most suitable substitution of the underlined part of the sentence from the given options. When we saw him last, he ran, ran underline है यहां पे, he ran to catch a bus, he ran to catch a bus. जब हमने उसको लास्ट देखा था ना, he ran to catch a bus. देखो यार ये ना एक एक्शन दर्शा रहा है, कुछ ना कुछ एक्ट हो रहा है यहां पे, तो एक्ट में हमेशा आईएनजी लगता है। राइट आंसर इस केस में क्या होगा? चलो चलो नंदिनी दुबे, अकाउंटेंसी के top MCQs with explanation and solutions मैं आपके पास बहुत जल्दी डोमेन में स्टार्ट कर रहा हूं इसी चैनल पे। Very good, C is the right answer. Nisha, Smarty Vipin, Tanuj, Mohit Joshi, Starbot, Mihir, Tanuj, Ankit, Keshav Prajapati, Harshita, Vandana, Satyam. Right answer is he was running. जब हम पास्ट की बात कर रहे हैं तो उस समय वो किसी एक्शन में इन्वॉल्व है। He was running, he was running to catch a bus. Right answer is C for Calcutta. आगे मूव ऑन करें। चलो सिलेक्ट द करेक्टली पंक्चुएटेड। मैंने तुम्हें बताया CUET में ऐसे क्वेश्चंस आएंगे और ऐसे क्वेश्चंस लड्डू क्वेश्चंस होते हैं, तुम्हें स्कोर करने में हेल्प करेंगे। क्या? Select the correctly punctuated sentence. The twins exchange looks and Tess said quietly. Tess एक बंदे का नाम है यहाँ पे। If only we had known before dot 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 semicolon. यहाँ पे सॉरी ये double colon double colon starts और एंड्स हो रहा है। The twin exchange the looks and, ठीक है, कुछ गलत लग रहा है इसमें। पहली बात तो टेस्ट के आगे कॉमा आने की जरूरत नहीं है, और ये सेंटेंस खत्म होने के बाद एक्सक्लेमेशन क्यों आ रहा है? जैसे ये सेंटेंस खत्म होने के बाद एक्सक्लेमेशन मार्क क्यों आ रहा है? ये सेंटेंस के बाद if only we had known before, ये कोई क्वेश्चन थोड़ा ना पूछ रहा है, ये तो एक कमेंट कर रहा है। Right answer is, right answer is A for Ahmedabad is the right answer. A for Ahmedabad is the right answer. The twins exchange looks, उन्होंने एक दूसरे को देखा और टेस्ट ने बोला if only we had known before, अगर हमें पहले पता होता तो शायद हम यहाँ पे आते ही ना। ये किसी दोनों भाई ना किसी रिलेटिव्स के यहाँ गए हैं और रिलेटिव्स के यहाँ बातें तो प्रोडक्टिव हो नहीं रही, बातें तो इधर हवा में हो रही हैं और पूछ रहे हैं भाई तू कैसा है, तू कैसा है, और वो पूछ रहे हैं आप, आप क्या कर रहे हो पढ़ाई में, तुम क्या करोगे जान के मैं क्या कर रहा हूं पढ़ाई में। तो ट्विंस ने एक दूसरे को शक्ल देखी, कहा यार हम ना ही आते। इसका मीनिंग ये है। Right answer is A for Ahmedabad is the right answer. A for Ahmedabad is absolutely right. ठीक है जी, आगे मूव ऑन करें। Last question for the day, homework question है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लिख लो भैया, स्क्रीनशॉट जल्दी से लिख लो और जाते जाते सेशन को लाइक करके जाएंगे सभी के सभी। हंड्रेड लाइक्स हो गए हमारे, जल्दी से जल्दी लाइक करके जाएंगे। Select the correctly punctuated sentence, correctly punctuated sentence बताना, मैं इसका आंसर बता के जाऊंगा यार, अभी होमवर्क क्वेश्चन है, मैं इसका आंसर बता के जाऊंगा। My favourite teacher comma who just happens, ये पहले हमने पंक्चुएटेड मार्क वाला सेम क्वेश्चन पहले भी कर रखा है हमने।
My favourite teacher comma who just happens to be my uncle comma retired from the university last summer. यार ये तो स्टेटमेंट मेरे को बिल्कुल सही लग रही है। माय फेवरेट टीचर, पहली बात तो हु के पहले कॉमा आना जरूरी है, तो ये कैंसिल हो गया क्योंकि यहां पे हु के पहले कॉमा नहीं है, मैंने बता रखा है डैश कॉमा विच या डैश कॉमा हु। यहां पे जो भी चीज होती है ना, इसमें कोई ना कोई पर्सन या ऑब्जेक्ट की बात कर रखी होती है। विच से पहले जिसकी बात कर रखी है, विच से पहले इसकी बात कर रखी है, तो ये विच जो क्वालिटी डिनोट करेगा वो इस स्टेटमेंट की करेगा। जैसे I had a shirt which got torn, मेरे पास एक शर्ट थी जो फट गई, तो विच से पहले किसकी बात थी, विच से पहले शर्ट आ रहा है ना इसमें, तो शर्ट की बात हो रही है। विच गॉट टॉर्न, अबे क्या टॉर्न हुआ, मैं टॉर्न हो गया या शर्ट टॉर्न हुई, शर्ट शर्ट टॉर्न हो गई, ठीक है। हु, अच्छा हु किसकी बात कर रहे हैं, किसी ना किसी बंदे की बात यहां पे कर रहे हैं, यहां पे किसी ना किसी ह्यूमन एलिमेंट की बात कर रहे हैं। हु से पहले टीचर है तो वो प्रोफेशनल एक टीचर की बात कर रहे हैं। My favourite teacher comma who is the right approach, तो यार ये तो कट गया क्योंकि यार इसके में कॉमा हु है नहीं, ठीक है। My favourite teacher who just happens to be my uncle, my uncle retired. अब देखो my uncle retired from the university या टीचर रिटायर्ड, ये दोनों सेम ही बंदे हैं, यहां पे कॉमा आना चाहिए था, यस और नो, ये भी गलत हो गया। My favourite comma teacher comma, ज्यादा कॉमा लगा दिए, अरे माय फेवरेट टीचर एक ही कोनोटेशन में यूज किया गया है, एक ही फ्रेज में यूज किया गया है, तो ये भी गलत। Right answer is A for Ahmedabad is the right answer, yes और no. A and D are not same, कौन बोल रहे हैं A and D are same? हाँ, A and D are not same. यहां पे दो कॉमा, एक कॉमा, एक कॉमा है, यहां पे तो सिर्फ एक कॉमा है, फेवरेट के बाद थोड़ा ना कॉमा है वहां पे, ठीक है जी, बहुत बढ़िया। Right answer is A for Ahmedabad is the right answer.